साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे उससे संबंधित अगर कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए सीधे आज के सेशन की ओर चलते हैं और आपको बताते हैं टुडे सेशन में क्या क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें, सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कल हमने जो करंट अफेयर आपको कराई है उसमें से रैंडमली तीन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को ये चेक करना है कि कल वाली करंट अफेयर आपको याद है या फिर नहीं याद है। उसके बाद है today Current Affairs, यानी आज की करंट अफेयर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको फुल डिटेल में बिल्कुल पिक्चर सहित जहाँ पर जानकारी दी जाएगी, जिससे कि आपको चीज़ें हमेशा के लिए याद रहें। उसके बाद में MP current affair, Madhya Pradesh current affair के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको फुल डिटेल में जानकारी दी जाएगी। उसके बाद रिसेंट exams questions, यानी अभी हाल ही में जो भी एग्जाम्स हुए हैं तो उन एग्जाम्स के एग्जाम पेपर से सीधे स्क्रीनशॉट खींच करके हम आपके लिए प्रश्नों को लेकर के आएंगे, उनके बारे में चर्चा करेंगे कि उससे संबंधित अब आगे किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। उसके बाद में static gk, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होती है static gk. सबसे ज़्यादा प्रश्न अब static gk के आते हैं, तो static gk को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद में होमवर्क, डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका जवाब जो लोग भी देते हैं उनका नाम वीडियो के अंत में आपको देखने को मिलता है। आज भी हम आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पर अभी लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। आइए देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। अभी हाल ही में भारत की पहली महिला उत्खनन इंजीनियर कौन बन गई हैं? अरुंधति भट्टाचार्य, रागिनी शर्मा, शिवानी मीणा या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि शिवानी मीणा जो है वो वर्तमान में पहली महिला उत्खनन इंजीनियर बन गई हैं भारत की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। किस राज्य के उत्पाद अब ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध रहेंगे, यानी कि ऑनलाइन अब इनके उत्पाद आप प्राप्त कर सकते हैं? हिमाचल प्रदेश, गोवा, तमिलनाडु या फिर उत्तराखंड। आंसर देखिए, सही आंसर है ए, यानी कि हिमाचल प्रदेश के उत्पादों को अब आप ऑनलाइन स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए म्यूजिक बस की शुरुआत की है? उड़ीसा, केरल, दिल्ली, पंजाब। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि दिल्ली सरकार ने यहाँ पर छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए म्यूजिक बस की शुरुआत की है। तो ये कल का रिवीजन हो गया। आइए शुरुआत करते हैं today Current Affairs 23 सितंबर 2021 सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, जंक फूड को नियंत्रित करने के लिए फ्रंट ऑफ पैकेज लेबल कौन पेश करेगा? एसबीआई, एफएसएसएआई, एफबीआई या फिर जोमैटो। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि एफएसएसएआई जो है वो यहाँ पर जंक फूड को नियंत्रित करने के लिए फ्रंट ऑफ पैकेज लेबल को पेश करने की कोशिश कर रहा है।
एफ एस एस ए आई का फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है, तो आइए देख लेते हैं। Food safety and standard authority of India F S S A I का फुल फॉर्म होता है। याद रखिएगा रेलवे एन टी पी सी में कई बार यह प्रश्न पूछा गया था जो पहले एग्जाम हुआ था, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण हिंदी में फुल फॉर्म होता है एफ एस एस ए आई का, ठीक है। ने उपभोक्ताओं को स्वस्थ भोजन विकल्प बनाने में मदद करने के लिए पैकेज्ड खाद्य पदार्थों पर फ्रंट ऑफ पैकेज, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एफ ओ पी लेबलिंग शुरू करने का निर्णय लिया है। तो आपको एफ ओ पी लेबलिंग लिख करके आएगा। तो एफ ओ पी का फुल फॉर्म क्या है, तो याद रखिएगा एफ ओ पी का फुल फॉर्म है पैकेज्ड खाद्य पदार्थ, ठीक है। चलिए एफ ओ पी लेबल पैकेज के पीछे की बजाय अधिक सुलभ स्थान पर सरल पोषण संबंधी जानकारी प्रदान करना है। देखिए अभी तक F O, F O P label जो था वो पैकेट के पीछे हुआ करता था, कहीं छोटी सी जगह पर, लेकिन अब जो एफ, एफ ओ पी जो लेबल है वो बिल्कुल फ्रंट पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आई I am Ahmedabad को उत्पादों पर एफ ओ पी लेबल की प्रकृति पर सर्वेक्षण करने के लिए कहा गया है। एफ एस एस ए आई की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा एफ एस एस ए आई की स्थापना अगस्त 2011 में की गई थी। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है एफ एस एस ए आई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अभी हाल ही में भारत और इंडोनेशिया नौसेनाओं के मध्य कौन सा युद्ध अभ्यास आयोजित किया गया है? मित्र शक्ति, समुद्र शक्ति, सूर्य किरण या फिर हैंड इन हैंड। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि समुद्र शक्ति जो युद्ध अभ्यास है वो अभी हाल ही में भारत और इंडोनेशिया के मध्य आयोजित किया गया। चलिए बाकी के युद्ध अभ्यास देख लेते हैं कि कौन कौन से देश के मध्य में बाकी के युद्ध अभ्यास होते हैं। तो मित्र शक्ति भारत और बांग्लादेश के बीच में, सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच में, हैंड इन हैंड जो है वो भारत और चीन के मध्य में होता है और समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया के मध्य में होती है, ठीक है। कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। तो देखिए भारतीय नौसेना के जहाज शिवालिक और कदमत, दो जहाज यहाँ पर गए थे। जहाजों का नाम याद रखिएगा, शिवालिक और कदमत इंडोनेशिया नौसेना के साथ द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास समुद्र शक्ति के तीसरे संस्करण में भाग लेने के लिए इंडोनेशिया के जकार्ता पहुंचे थे। तो याद रखिएगा समुद्र शक्ति का ये तीसरा जो संस्करण है वो आयोजित किया गया है कहां पर? इंडोनेशिया के जकार्ता में, ठीक है। या 20 से 22 सितंबर 2021 तक सुंडा जल डमरू मध्य में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो सुंडा जल डमरू मध्य में यह जो युद्ध अभ्यास है वो आयोजित किया गया था। अभ्यास का उद्देश्य द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना, दोनों देशों की सेनाओं के बीच समुद्री संचालन में आपसी समझ और अंतर संचालन को बढ़ावा देना है, ठीक है। तो बस आपको इतना याद रखना है कि भारत और इंडोनेशिया के मध्य कौन सा युद्ध अभ्यास होता है, तो समुद्र शक्ति जो है भारत और इंडोनेशिया के मध्य होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए कौन कौन से युद्ध अभ्यास हुए हैं उनके लिए एक हम अलग से वीडियो आपके लिए बहुत जल्द लेकर के आने वाले हैं, बिल्कुल पिक्चर्स के साथ में आपको दिखाया जाएगा। चलिए हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत का रैंक क्या रहा है, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि हर बार एक ना एक रैंक पूछी जरूर जाती है, ठीक है। तो यह प्रश्न आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है सैंतालीस, ऑप्शन बी छियालीस, ऑप्शन सी बयालीस, ऑप्शन नंबर डी है इक्यावन। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि छियालीसवीं रैंक रही है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की। कुछ जानकारी आपको देते हैं तो देखिए, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के अनुसार भारत ने ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 में 132 अर्थव्यवस्था वाले देशों में अपनी रैंकिंग में सुधार किया है और छियालीसवें स्थान हासिल किया है। तो पिछले वर्ष सर इसकी स्थान क्या था? तो अड़तालीसवें स्थान पर या पिछले वर्ष था भारत, इस बार दो रैंक की सुधार करते हुए छियालीसवें स्थान पर पहुंच गया है। कुल 132 अर्थव्यवस्था वाले देशों में यह भारत की रैंक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यह सूचकांक कौन जारी करता है? तो यह सूचकांक विश्व अर्थव्यवस्थाओं को उनकी नवाचार क्षमताओं के अनुसार रैंक करता है। इसमें लगभग 80 संकेतक होते हैं। 80 चीज़ों पर यहाँ पर बात की जाती है और जो यह बताता है कि अर्थव्यवस्था किस तरह की है किसी भी देश की। ठीक है, स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है, स्वीडन दूसरे स्थान पर है, संयुक्त राज्य अमेरिका तीसरे और ब्रिटेन जो है वो चौथे स्थान पर है। ठीक है, तो शुरू के चार भी याद रखना है और भारत का रैंक क्या है ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला। तो देखिए, पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है? अब हमने इस प्रश्न को क्यों लिया है तो इसके बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देंगे। स्नूकर, हॉकी, बैडमिंटन, क्रिकेट, आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि स्नूकर से संबंधित है पंकज आडवाणी। अब यह प्रश्न हमने क्यों कवर किया है? देखिए, खेल और खिलाड़ी वही पूछे जाते हैं जो किसी न किसी वजह से चर्चा में रहते हैं, उन्हीं को परीक्षाओं में पूछा जाता है। ठीक है, तो चलिए आपको बताते हैं पंकज आडवाणी क्यों चर्चा में रहे हैं, आइए देखते हैं। तो भारत के पंकज आडवाणी ने सितंबर 2021 में कतर के दोहा में अल मैसिला एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप का सफलतापूर्वक बचाव किया है। जब कोई किसी चैंपियनशिप का बचाव करता है, यानी कि इससे पिछले वर्ष भी उसी खिलाड़ी ने इस टूर्नामेंट को जीता था, तो पिछले वर्ष भी पंकज आडवाणी ने ही इस टूर्नामेंट को जीता था और इस बार भी उन्होंने इस टूर्नामेंट को जीत करके अपनी ट्रॉफी का बचाव किया है। ठीक है, कहाँ पर? कतर के दोहा में अल मैसिला में एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप आयोजित की गई। ठीक है, उन्होंने ईरान के अमीर सरखोस को 11 फ्रेम फाइनल में हराया है। तो याद रखिए किसको हराया है, तो ईरान के अमीर सरखोस को हराया। ठीक है, वर्ष 2019 में Pankaj Advani videos snooker 6 reds और 10 रेड्स प्रतियोगिताओं के सभी प्रारूप को जीतने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं। तो सभी प्रारूपों को 2019 में जीतने वाले एकमात्र स्नूकर खिलाड़ी कौन है? पंकज आडवाणी है। तो सभी तरह से यह हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है, तो याद रखिएगा पंकज आडवाणी का संबंध किससे है? स्नूकर से संबंध है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। Shining Sikh youth of India नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, सोनिया गांधी, पीयूष गोयल। आंसर देख लें, सही आंसर है बी, यानी कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा shining Sikh youth of India नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। अब यह पुस्तक महत्वपूर्ण क्यों है, किसके बारे में लिखी गई है, वो सारी जानकारी आइए हम आपको देते हैं। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शाइनिंग सिख ऑफ इंडिया नामक पुस्तक का विमोचन किया।
इसे पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला के प्रशासनिक अधिकारी डॉक्टर प्रभलीन सिंह ने लिखा है। तो इसका नाम भी याद रखिएगा, इनका नाम है डॉक्टर प्रभलीन सिंह। ठीक है, यह पुस्तक सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की 400वीं जयंती के स्मरणोत्सव का हिस्सा है। तो 400वीं जयंती यहाँ पर मनाई गई है, उस अवसर पर जो है इसका उद्घाटन किया गया है। इस पुस्तक में सिख युवाओं की 100 प्रेरणादायक और प्रेरक सफलताओं की कहानियाँ हैं। तो 100 ऐसे सिख युवा जो आ, मतलब कि ज़मीनी लेवल से उठ करके बहुत हाई लेवल तक पहुंचे हैं, तो किस तरह से उनको सफलता मिली है उसके बारे में इस पुस्तक में बताया गया है। याद रखिएगा, विमोचन किसने किया है? तो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसका विमोचन किया है। आगे बढ़ते हैं। सिक्किम ने अभी हाल ही में किस मछली को राज्य मछली के रूप में घोषित किया है? पर्यावरण की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण यह प्रश्न है, पूछा जा सकता है आपकी परीक्षाओं में। कैटली, टोरटोर, वेल या फिर डॉल्फिन। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि कैटली नाम से एक जो मछली होती है उसको सिक्किम ने अपनी राज्य मछली के रूप में घोषित किया है। क्या आप बता सकते हैं कि मध्य प्रदेश की मछली का क्या नाम है जो मध्य प्रदेश की राज्य मछली है? यही यह प्रश्न है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, जिससे कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। देखिए, सिक्किम सरकार ने स्थानीय रूप से कैटली नाम की कूपर महासीर मछली को राज्य मछली के रूप में नाम दिया है। यानी कि जो कैटली नाम की मछली है वो कूपर महासीर की प्रजाति है और उसको सिक्किम सरकार ने अपनी राज्य मछली घोषित किया है। सिक्किम में कैटली विभिन्न ऊंचाइयों पर पाई जाती है, जो मुख्य रूप से तीस्ता और रंगीत नदियों और उनकी सहायक नदियों में सीमित पूरे राज्य में फैली रहती है। तो याद रखिएगा, तीस्ता और रंगीत नदियाँ कहाँ पर बहती हैं? तो ये भी आपको एक प्रश्न क्लियर होता है कि सिक्किम में बहती है तीस्ता और रंगीत दोनों नदियाँ। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में आईसीएआर की एनबीएफजीआर, एनबीएफजीआर का फुल फॉर्म याद रखिएगा, national bureau of fish genetic resources Lucknow ने कैटल मछली को लुप्त प्राय प्रजातियों के रूप में वर्गीकृत किया था। यानी कि कैटल मछली लुप्त होने वाली एक मछली है, इसके जो है इस मतलब लिस्ट में इसको रखा गया था। किसने रखा था? तो एनबीएफजीआर ने रखा था, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में है। तो 3 से 4 प्रश्न एक ही प्रश्न में आपके यहाँ पर क्लियर हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं, तो यहां से हम शुरू कर रहे हैं 23 सितंबर 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। मध्य प्रदेश सरकार कब से कब तक लोक कल्याण और सूरज अभियान का आयोजित आयोजन कर रही है? 20 सितंबर से 12 अक्टूबर, 5 सितंबर से 5 अक्टूबर, 17 सितंबर से 7 अक्टूबर या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि 17 सितंबर से लेकर के 7 अक्टूबर तक मध्य प्रदेश सरकार लोक कल्याण और सूरज अभियान का आयोजन कर रही है। किससे संबंधित है, आइए देखते हैं।
मध्य प्रदेश सरकार 17 सितंबर से 7 अक्टूबर 2021 तक लोक कल्याण और सूरज अभियान का आयोजन कर रही है। इस 20 दिवसीय विशेष अभियान के दौरान आम लोगों के जीवन को बेहतर करने के लिए विभिन्न कदम उठाए जाएंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि सितंबर 2021 को प्रदेश के 32 जिलों में 103 नवनिर्मित आंगनवाड़ी केंद्र भवनों का भी लोकार्पण यहाँ पर किया गया है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। ठीक है, तो आंगनबाड़ी से क्या होता है, तो जो बच्चे होते हैं उनको विकास में यहाँ पर सहायता मिलती है, जो महिलाएं होती हैं उनको रोजगार मिलता है। तो आंगनबाड़ी केंद्रों का यहाँ पर 103 नए आंगनबाड़ी केंद्रों का लोकार्पण यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Madhya Pradesh India's emerging export tiger conclave का आयोजन किस शहर में किया गया है? अब ये जो कॉन्क्लेव होती है इनका ज़्यादातर आयोजन या तो ग्वालियर में या तो आपका इंदौर में किया जाता है या फिर भोपाल में किया जाता है। तो चलिए देख लेते हैं टाइगर कॉन्क्लेव का आयोजन कहाँ पर किया गया। भोपाल, इंदौर, जबलपुर, रतलाम। आंसर देखिए, सही आंसर ए यानी कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में टाइगर कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया है। इसमें क्या होता है, तो टाइगर को किस तरह से बचाना है उसके बारे में बताया जाता है। तो Madhya Pradesh India's emerging export tiger conclave का आयोजन राजधानी भोपाल में स्थित मिंटो हॉल में किया गया। तो ठीक है, तो भोपाल के मिंटी मिंटो हॉल में आयोजन किया गया। मिंटो हॉल का निर्माण की बात कर लेते हैं तो मिंटो हॉल कैखुसिया बेगम के द्वारा 1909 में इसका आयोजन कराया गया था। दोस्त मोहम्मद खान के द्वारा भोपाल की स्थापना की गई थी, ये आपको याद रखना है। कैखुसिया बेगम के द्वारा मिंटो हॉल का निर्माण करवाया गया था। ये दोनों प्रश्न व्यापम ने कई बार अपनी परीक्षाओं में पूछे हैं। मिंटो हॉल शुरुआत में मध्य प्रदेश का विधानसभा भवन हुआ करता था। ठीक है, भोपाल की बात करें तो सबसे स्वच्छ राजधानियों में पहले स्थान पर मध्य प्रदेश का भोपाल है, ये आपको याद रखना है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में ही स्थित है, ये भी आपको याद रखना। एक सर्प उद्यान है, एकमात्र रेप्टाइल पार्क कहाँ पर है, तो वन विहार भोपाल में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं static gk की छुपा रुस्तम क्लास है, सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण। देखिए इतना सारा हम आपके लिए प्रयास कर रहे हैं तो मेरे भाई एक लाइक तो बनता है। एक ही वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आपकी हम कवर कर ले रहे हैं, इससे क्या होगा कि आपको आगामी परीक्षाओं की एक बेहतरीन तैयारी हो सकेगी। ठीक है, करंट की तैयारी तो हो ही रही है, static gk भी आपकी कवर हो रही है, मध्य प्रदेश का Current Affairs भी कवर हो रहा है और एग्जाम्स में किस तरह के हाल फिलहाल प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो प्रश्न भी हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। तो इतनी मेहनत के लिए एक लाइक एक कमेंट तो बनता है। आगे बढ़ते हैं। देखिए तो पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जोड़ा यहाँ पर गलत है? भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान ओलव रिडले के लिए प्रसिद्ध है, दलमा हिल्स क्या जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है, काजीरंगा क्या एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, दाचिंगम क्या एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है? बताइए इनमें से सही आंसर कौन सा है। नहीं, इसमें पूछा कि कौन सा जोड़ा गलत है, इसमें से एक गलत है। तो चलिए आंसर देख लेते हैं।
सही आंसर है डी, यानी कि जो दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर वाला है वो एशियाई शेर के लिए नहीं प्रसिद्ध है। तो दाचिंगम किसके लिए प्रसिद्ध है, चलिए उसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं। बाकी के तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। भीतरकनिका ओलिव रिडले कछुआ जो होता है उसके लिए प्रसिद्ध है, ओडिशा में स्थित है भीतरकनिका। और यहाँ पर जो झील है डल झील, डल झील तो जम्मू कश्मीर है, ओडिशा की जो झील है उस झील में जो है भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान स्थित है और वहीं पर ओलिव रिडले कछुए पाए जाते हैं। ठीक है, दलमा हिल्स की बात करते हैं। दलमा हिल्स जो है वो जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है असम वाला वो एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान 1981 में स्थापित किया गया था और यह कश्मीरी बारहसिंगा या फिर हंगुल के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? कश्मीरी बारहसिंगा और हंगुल के लिए प्रसिद्ध है। हंगुल जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है, ये भी आपको याद रखना है। आईयूसीएन की लिस्ट में यह लुप्त प्राय प्रजाति में बताया गया किसे? हंगुल को। तो याद रखिएगा हंगुल जो है वो कहाँ का रा-, राजकीय पशु है? तो जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु हंगुल है। यह प्रश्न भी एनटीपीसी में पूछा गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। एशियाई शेर के लिए एकमात्र निवास स्थान निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? यानी कहाँ पर एकमात्र निवास स्थान पूरे भारत में है जहाँ पर एशियाई शेर पाए जाते हैं? Bandhavgarh national park, Gir national park, Mukurthi national park या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि जो गिर नेशनल पार्क है वहाँ पर सबसे ज़्यादा एशियाई शेर पाए जाते हैं। एकमात्र एशियाई शेर गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। तो कहाँ पर है, आइए देख लेते हैं। तो यह भारत में पाई जाने वाली पांच बड़ी बिल्लियों में से एक है। जो शेर है वो बिल्लियों की एक प्रजाति है, उनमें से एक है एशियाई शेर। एशियाई शेर एक लुप्तप्राय प्रजाति है और इसकी उपस्थिति केवल भारत के गुजरात स्थित गिर राष्ट्रीय उद्यान में है। ठीक है, तो एशियाई शेर सिर्फ और सिर्फ भारत के गुजरात में स्थित गिर राष्ट्रीय उद्यान में ही पाए जाते हैं, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। जल प्रदूषण से होने वाली बीमारियों का सही समूह इनमें से कौन सा है? ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जो जल प्रदूषण के द्वारा होती हैं? ऑप्शन ए है हैजा, पेचिस, पोलियो, टाइफाइड। ऑप्शन बी है हैजा, पीलिया, टाइफाइड, एनीमिया। ऑप्शन सी है एनीमिया, स्कर्वी, वातस्फी, टाइफाइड। ऑप्शन नंबर डी है हैजा, पीलिया, टाइफाइड, स्कर्वी। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर ए यानी कि हैजा, पेचिस, पोलियो और टाइफाइड, ये चार ऐसे रोग हैं जो पानी की वजह से होते हैं, जल प्रदूषण की वजह से जो है ये शरीर में उत्पन्न होते हैं। ठीक है, बाकी स्कर्वी आप जानते हैं विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। देखिए तो जल जनित रोग सूक्ष्म जीवों के कारण होते हैं जो जल में संचारित होते हैं। यह रोग स्नान, धोने के जल, पीने के जल, संकल्प के जल, संपर्क में आने वाले भोजन के खाने से फैलता है। तो अगर आप प्रदूषित जल का उपयोग करेंगे तो हैजा, पेचिस, पोलियो, टाइफाइड ये चार रोग आपको हो सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं RRB, NTPC, UP triple S C PET, SSC CGL, MPSI अन्य सभी परीक्षाओं में किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, सीधे एग्जाम पेपर से स्क्रीनशॉट लेकर के हम आपके लिए लेकर आए हैं। इससे क्या होगा, इससे आपको एक आइडिया चलता रहेगा कि किस तरह के प्रश्न रिसेंट में एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। तो आज हम यहाँ पर एनटीपीसी सीबीटी वन की बात करने वाले हैं जो फरवरी 2021 में यहाँ पर आयोजित किया गया था। देखिए अभिज्ञान प्रौद्योगिकी, जिसे हम रिकग्निशन टेक्नोलॉजी कहते हैं, में ओ एम आर का उपयोग होता है। तो इसमें एम का पूर्ण रूप क्या है? तो आपसे सीधे सीधे ये पूछा जा रहा है कि ओ एम आर की फुल फॉर्म में एम का रूप क्या होता है? मैनिपुलेटर, मिररिंग, मैग्नेटिक या फिर मार्क। तो इसका सही आंसर है डी, यानी कि मार्क इसका सही आंसर होता है। तो चलिए ओ एम आर की फुल फॉर्म आपको बता देते हैं। तो ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन जो है ये ओ एम आर की फुल फॉर्म होता है। सर उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो जो आप उन ऑफलाइन एग्जाम देते हैं उनमें जो आपकी आंसर सीट होती है, जो आपके गोले भरे जाते हैं, उसके उसको चेक करने में ओ एम आर का यूज किया जाता है। ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन इसका फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। इस बार ओ पूछ लिया, इस बार एम पूछा है, अगली बार ओ पूछ सकते हैं, किसी अन्य एग्जाम में आर पूछ सकते हैं। तो ओ एम आर का फुल फॉर्म आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने तैराकी में सर्वाधिक ओलंपिक स्वर्ण पदक हासिल किए हैं? Michael Phelps, Katie Ledecky, Mark Spitz या फिर रेयान लॉटजे। आंसर की बात करें, सही आंसर है ए, यानी कि माइकल फेल्प्स ने यहाँ पर सबसे ज़्यादा 28 स्वर्ण पदक हासिल किए हैं ओलंपिक में। इन्हें फ्लाइंग फिश के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको याद रखना है। सुपर स्विमिंग मैन भी इन्हीं को कहा जाता है। अमेरिका के खिलाड़ी हैं। अभी हाल ही में इन्होंने संन्यास भी ले लिया है। 2016 के ओलंपिक के बाद इन्होंने ओलंपिक से और तैराकी से संन्यास ले लिया है। एक प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, बटरफ्लाई स्ट्रोक किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा बटरफ्लाई स्ट्रोक तैराकी से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। माइकल फेल्प्स अमेरिका के खिलाड़ी है, ये भी आपको याद रखना है। देखिए नीति आयोग का गठन कब किया गया था? सिंपल सा प्रश्न है। 1 सितंबर 2015, 1 अप्रैल 2016, 1 अप्रैल 2014 या फिर 1 जनवरी 2015। सही आंसर है 1 जनवरी, नई साल के दिन 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। किसके स्थान पर आया था? तो योजना आयोग के स्थान पर आया था। सर योजना आयोग कब आयोग कब बना था? तो 1950 में योजना आयोग बना था। नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष हैं। और इसमें बोला गया है कि जो भारत का प्रधानमंत्री होता है वो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। वर्तमान में राजीव कुमार जो है वो वर्तमान में सीईओ है। पहले सीईओ कौन थे? तो अरविंद पनगरिया जो है वो नीति आयोग के पहले सीईओ थे। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं। हॉर्नबिल त्यौहार का त्यौहार एक प्रसिद्ध आदिवासी त्यौहार है। यह भारत के किस पूर्वोत्तर राज्य में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड या फिर मिजोरम। सही आंसर है सी, यानी कि नागालैंड में हॉर्नबिल त्यौहार मनाया जाता है। यह प्रश्न भी एनटीपीसी में आया हुआ है। ये स्क्रीनशॉट खींच करके हम आपके लिए लेकर के आए हैं, जो फरवरी 2021 में एनटीपीसी का आयोजन हुआ था। ठीक है, नागालैंड की राजधानी कोहिमा है और यहाँ पर ही हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं तो अगले सेगमेंट की ओर पढ़ते हैं। कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। कल के प्रश्न का सही उत्तर है शिवपुरी। हमने आपसे पूछा था कि तात्या टोपे को फांसी कहां पर दी गई थी। सही आंसर है शिवपुरी। ठीक है, किसने किसने आंसर दिया है? तो नागेंद्र सेन का कहना है सर MPPSC प्रीलिम्स का रिजल्ट कब तक आएगा कुछ पता नहीं मेरे भाई। देखिए कितना सारा यहाँ पर क्रिटिसिज्म चल रहा है एमपी में, तो एमपी के पीएससी का रिजल्ट कब तक आएगा इसका कोई जानकारी नहीं है। हाँ ये जरूर है कि फरवरी में MPPSC का एग्जाम होगा प्री, इसकी तैयारी आप करके रखिएगा, ठीक है। चलिए, राहुल मालवीय ने शिवपुरी बताया है, पुरुषोत्तम परमार ने शिवपुरी बताया है, एस के बुंदेला ने शिवपुरी बताया है, सचिन पाराशर ने शिवपुरी बताया है, पूजा दांगी ने 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को शिवपुरी में, बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने डेट भी बताई है। उसके बाद में सुनील कुशवाहा ने बहुत अच्छी जानकारी यहाँ पर पूरी जानकारी दी है, बहुत बहुत धन्यवाद सुनील कुशवाहा जी। उसके बाद में अभिजीता त्रिपाठी ने यहाँ पर शिवपुरी बताया है, स्वीटी ने यहाँ पर शिवपुरी बताया है, रूबी गिरी ने भी शिवपुरी बताया है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट बॉक्स में कमेंट करने के लिए, ऐसे ही कमेंट करते रहिए। आज का प्रश्न आपको पता है, पहले ही हमने आपको बता दिया है, आइए एक बार और बता देते हैं। तो आज का प्रश्न है, मध्य प्रदेश की राजकीय मछली क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। बड़ा सिंपल सा प्रश्न है, मध्य प्रदेश की राजकीय मछली क्या है? हो सके तो इसका साइंटिफिक नेम भी लिखिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, वहाँ पर आप Success Junction सर्च कीजिए, हमारा टेलीग्राम चैनल भी आपको देखने को मिल जाएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।